हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे क्लास ट्वेल्थ की Physical Education का चैप्टर है हमारा पांचवा, खेल और पोषण। मेरा नाम सत्येंद्र प्रताप है, आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो, Eklavya Study Point ये मेरा यूज़र नेम है। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लो, class twelve E S P new group इस नाम से ग्रुप है। यहाँ पे आपको जो लेक्चर है इसकी पीडीएफ मिल जाएगी, तो आप पीडीएफ को वहाँ से फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। चैप्टर देखिए, एक बार सिलेबस देख लीजिए, ये सारे के सारे चैप्टर हैं आपके। आज हम पांचवा चैप्टर करने वाले हैं। इसके अलावा शुरू के चार चैप्टर करा दिए, अगर आपने वो नहीं देखे तो आप उसे भी जाके प्लेलिस्ट में जाके सर्च कीजिए और वो उनको ज़रूर देख लो। शुरू करते हैं टॉपिक हमारा। तो सबसे पहला टॉपिक है हमारा भोजन, यानी कि जो हम फूड लेते हैं उसका क्या महत्व होता है। तो देखिए, ऐसे सभी पदार्थ, चाहे वो तरल हो यानी लिक्विड फॉर्म में लें, चाहे वो ठोस हो, जो हम खाते हैं और खाने के बाद हमारे जो पाचन तंत्र है उसके ज़रिए उसका पाचन क्रिया होती है और उसके बाद वो अवशोषित करके उसको उसमें से जो एनर्जी मिलती है हमको, ऊर्जा मिलती है, उसका इस्तेमाल हम करते हैं, इसी को हम भोजन कहते हैं। ठीक है, यानी कि भोजन हम जो लेते हैं, चाहे वो लिक्विड के रूप में आप जूस वगैरह ले रहे हो, मिल्क वगैरह ले रहे हो, या फिर कोई खाने की चीज़ हो ठोस के रूप में हो, चाहे वो आपकी रोटी हो, ठीक है, या अन्य कोई भी चीज़ हो, तो उसको वो हमारे पेट में जाता है। उसके बाद पाचन क्रिया होती है, ठीक है, उसके छोटे छोटे टुकड़े पीसीज हमारे मुंह से हो जाते हैं, फिर अंदर जाके उसमें से जो भी अवशोषण होता है उस उस अवशोषण से जो वेस्ट मटेरियल है वो तो निकल जाता है, लेकिन जो उसमें से एनर्जी होती है, ठीक है, वो हमको मिल जाती है और उसी एनर्जी का इस्तेमाल हम करते हैं। ये हमारा भोजन के ज़रिए होता है। भोजन ज़रूरी है, लेकिन भोजन में संतुलित आहार होना और ज़रूरी है। अब देखिए, भोजन में क्या होता है कि हम कुछ भी खा लें तो ये भोजन नहीं होगा। यहाँ पे महत्व होता है संतुलित आहार का, बैलेंस्ड डाइट का। अब भोजन में और संतुलित आहार में क्या फ़र्क होता है ये आपको आगे समझ में आ जाएगा। संतुलित आहार में क्या होता है कि हमें जितनी रिक्वायरमेंट होती है, जिन जिन चीज़ों की रिक्वायरमेंट हो है हमें, हमारी थाली में वो सभी चीज़ें अवेलेबल होनी चाहिए। ठीक है, तो आगे देखते हैं, समझते हैं। अब बात करते हैं यहाँ पे हम बैलेंस डाइट की, यानी कि संतुलित आहार की। तो संतुलित आहार क्या होता है ये समझिए। देखिए, ऐसा आहार जिससे कोई भी व्यक्ति, यानी किसी व्यक्ति के शरीर के लिए सभी आवश्यक तत्व जो है उसमें उचित मात्रा में अगर मिल जाते हैं तो उसको हम संतुलित आहार कहते हैं। यानी कि हमारा जो खाना होता है, हमारा जो भोजन होता है, उसमें अगर सभी चीज़ें हमें, ठीक है, एक सही मात्रा में मिल पा रही है तो उसको बैलेंस डाइट कहेंगे। संतुलित आहार ऐसा आहार होता है जिसमें पर्याप्त मात्रा में पोषक तत्व हो। जैसे कि देखिए, हमें क्या रिक्वायरमेंट होती है हमारे शरीर को, हमें चाहिए फैट। हमारे खाने में, हमारी थाली में फैट भी होना चाहिए, यानी कि वसा। प्रोटीन चाहिए हमें, प्रोटीन भी होना चाहिए। कार्बोहाइड्रेट चाहिए, कार्बोहाइड्रेट भी होना चाहिए। पानी, फाइबर, विटामिन्स, ठीक है, और खनिज, ये सारी चीज़ों की हमारी रिक्वायरमेंट होती है शरीर की। और हमारे भोजन के जरिए, हमारी थाली के जरिए ये सभी चीज़ें हमको मिल जानी चाहिए। ठीक है, अगर ये सभी मिल पा रही है तो हम उसे क्या बोलेंगे, संतुलित आहार बोलेंगे। ठीक है।
अब बात करते हैं पोषण की। तो जो nutrition होते हैं इसको समझते हैं। तो देखिए पोषण क्या है, भोजन में उपस्थित पोषक तत्वों का अध्ययन जो है इसको हम पोषण कहते हैं। ये क्या है, एक गतिशील प्रक्रिया है जिसमें क्या होता है कि भोजन को खाना, फिर खाने के बाद वो पचता है यानी पचाना, फिर उसका अवशोषण होता है और अवशोषण होना और उसमें से जो पोषक तत्व होते हैं उसका उपयोग करके हमारे शरीर में वृद्धि और विकास होती है, ठीक है। इसी को हम पोषण, nutrition वगैरह कहते हैं। तो हमारे खाने की nutrition वैल्यू के अकॉर्डिंग भी हमको खाना खाना चाहिए। अब बात करेंगे पोषक तत्व के बारे में। इससे पहले मैं आपको थोड़ी सी और चीज़ें समझा दूँ। देखिए क्या होता है बैलेंस डाइट में, एक ये होता है कि हमें अपने खाने में, हम कभी भी इस चीज़ का ध्यान नहीं रखते हैं, ठीक है। जो हेल्थ कॉन्शियस लोग होते हैं, जो अपनी आ, सेहत को लेकर जागरूक लोग होते हैं, वो अपने खाने में ध्यान रखते हैं कि भाई जैसे कि पच्चीस या पचास परसेंट हमारा कार्बोहाइड्रेट होगा, ठीक है, पच्चीस तीस परसेंट हमारा फैट होगा, या दस पंद्रह बीस परसेंट हमारा प्रोटीन होगा, फिर उसमें विटामिन्स वगैरह भी अगर हमें मिल जाते हैं, तो इस तरीके से एक रेशियो होता है। वो हमारी आ, हर व्यक्ति की नीड अलग होती है। देखिए आप कितनी कैलोरी आपको ज़रूरत है उसके अकॉर्डिंग आपकी ये जो थाली है ये बनेगी। अब इसमें होता क्या है, नॉर्मली हम क्या करते हैं, हम ज़्यादातर कार्बोहाइड्रेट लेते हैं जो कि हमारे लिए नुकसानदायक होता है। रोटी जो हम खाते हैं या जो चावल खाते हैं, इन दोनों में काफ़ी ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट होता है और ये हमारे लिए नुकसानदायक होता है। अब आप कहोगे कि भाई रोटी चावल तो हम सभी खाते हैं, तो ये नुकसानदायक होता है अगर आप इसको ही ज़्यादा मात्रा में ले रहे हैं। अगर आपकी थाली में प्रोटीन और फैट नहीं है, केवल कार्बोहाइड्रेट ज़्यादा है और बाकी चीज़ें कम है, तो इसका नुकसान होगा। लेकिन अगर आप प्रोटीन भी रख रहे हो, ठीक है, फैट भी रख रहे हो और उसके साथ आपका जो रोटी चावल वगैरह ये जो भी है कार्बोहाइड्रेट भी रख रहे हो, तो आपको उसका कोई नुकसान नहीं होगा, ठीक है। लेकिन मात्रा उसकी सही होनी चाहिए, तभी वो एक बैलेंस डाइट कहलाएगा। आगे आपको डिटेल में समझ में आएंगी ये चीज़ें, ठीक है। आप समझते हैं पोषक तत्व के बारे में। देखिए पोषक तत्व जो होते हैं दो प्रकार के होते हैं, एक होता है मैक्रो, एक होता है माइक्रो। मैक्रो जिसको वृहत कहते हैं और माइक्रो में सूक्ष्म आता है। तो मैक्रो क्या होता है इसे समझिए, बहुत ही आसान है। देखिए ऐसे पोषक तत्व जो हमारे भोजन में बहुत ज़्यादा मात्रा में हमें मिल जाते हैं, यानी हमारे शरीर को इसकी आवश्यकता भी ज़्यादा होती है और हमारे भोजन में ज़्यादा मिलते भी हैं, तो ये मैक्रो कहलाते हैं। इसमें क्या आता है, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा और जल। दूसरी तरफ होता है माइक्रो, जो क्या होता है, जो पोषक तत्वों की हमारे शरीर को ज़रूरत भी बहुत कम ही होती है, बहुत ज़्यादा ज़रूरत इसकी नहीं होती हमें, और ये मिलते भी काफ़ी कम है, जैसे विटामिन्स हो जाते हैं, खनिज हो जाते हैं, ठीक है, ये माइक्रो में आ जाते हैं। तो आगे हम क्या करेंगे, कार्बोहाइड्रेट को पढ़ेंगे, प्रोटीन को पढ़ेंगे, वसा को पढ़ेंगे, इसको समझेंगे, फिर हम माइक्रो को भी समझेंगे। तो चलिए देखते हैं, क्योंकि आपके पेपर में कार्बोहाइड्रेट पे क्वेश्चन आ जाता है, प्रोटीन पे पूछ लेते हैं कई बार, तो आपको सारी चीज़ों का पता होना चाहिए। देखिए अब बात करते हैं वृहद पोषक तत्व की, इंपॉर्टेंट है, समझते हैं। हमारा जो खाना होता है ना, हमारा जो भोजन होता है, उसमें कार्बोहाइड्रेट जो होता है वो एक मुख्य उसका अंग होता है। आप अपनी थाली में कभी भी देखोगे तो आपकी थाली में ज़्यादातर क्या होगा, रोटी होगी, ठीक है, सब्जी होगी और चावल होगा, दाल होगी, यही तीन चार चीज़ें जो है वो हमारी थाली में सबसे ज़्यादा आपको देखने को मिलती है। रोटी चावल से आपको क्या मिल जाता है, आपको कार्बोहाइड्रेट मिल जाता है, सब्जी वगैरह में भी आपको मिल जाता है और दाल वगैरह में आपको प्रोटीन वगैरह मिल जाता है, ठीक है। तो कार्बोहाइड्रेट देखा जाए तो बहुत ज़्यादा होता है हमारी थाली के अंदर। तो कार्बोहाइड्रेट जो है मुख्य अंग है, ये साधारण चीनी होती है। अब यहाँ पे देखिए, दुनिया में सबसे ज़्यादा डायबिटीज़ वाले जो लोग हैं, मरीज़ जो है वो हमारे देश में है और इसका मुख्य कारण जो है हमारा खान पान है। अब यहाँ पे आप समझिए, मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि कार्बोहाइड्रेट जो है ना आज के टाइम पे लो कार्ब डाइट बहुत ज़्यादा चल रही है, यानी कि अपने जो खाना है उसमें कार्बोहाइड्रेट को लो कर दो, यानी कि कम कर दो, 25% या 30% ही कार्ब हमें रखना है, ठीक है। कई जगह पे उसको 50% बताते हैं, यानी कि हमारी थाली में नॉर्मली 75% तक कार्बोहाइड्रेट होता है, इसको घटाना है हमें 50 या 30 पे लाना है, ठीक है, ये कहा जाता है। क्यों? क्योंकि जो डायबिटीज़ होती है, अक्सर लोग यही समझते हैं कि जो मधुमेह का रोग है, जो डायबिटीज़ का रोग है, वो मीठा खाने से होता है। उनको ये लगता है कि मीठा खाते हैं हम, जैसे मीठे में वो क्या होता है, चीनी हो गई, गुड़ हो गया, या और भी कोई भी चीज़ मिठाई वगैरह हो गई, वो सब उसको ही मीठा समझते हैं। लेकिन रियलिटी ये नहीं है। जो चीज़ हमें टेस्ट में मीठी लग रही है वो तो नुकसानदायक है, उसमें तो कुछ सोचना ही नहीं है। लेकिन जो चीज़ हमें नहीं समझ में आ रही, जैसे कि हम रोटी रोटी तो सभी खाते हैं, अब रोटी में लगता है कि भाई इसमें तो कोई चीनी नहीं होती, लेकिन रोटी में कार्बोहाइड्रेट होता है और कार्बोहाइड्रेट शुगर में जाके कन्वर्ट हो जाता है। यानी कि देखिए, कार्बोहाइड्रेट हमारे भोजन का मुख्य अंग होता है क्योंकि हम सभी इसी को खाते हैं, और साधारणतः ये देखा जाए तो ये चीनी होते हैं। एक रोटी का मतलब है आप 3 चम्मच चीनी खा रहे हो। अब आप ये समझ लो, अगर आप 10 रोटी एक दिन में खा रहे हो तो आप 30 चम्मच चीनी खा रहे हो। अब रोटी में चीनी कहाँ होती है, आपके दिमाग में ये चीज़ें आएंगी, तो उसमें एक शुगर में कन्वर्ट हो जाती है वो जाके, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको समझनी है। ऐसे ही चावल में तो और ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट होता है, तो चावल भी कहीं ना कहीं जो शुगर के मरीज़ होते हैं ना, उनको रोटी और चावल मना कर दी जाती है कि कम से कम खाना है। तो ये है, तो ये आपको चीज़ समझनी है कि कार्बोहाइड्रेट हमारे भोजन में काफ़ी ज़्यादा होता है और ये साधारणतः चीनी होती है, और वे पदार्थ ऐसे होते हैं जो जल विघटन के द्वारा चीनी में परिवर्तित हो जाते हैं, यानी कि बाद में वो चीनी में कन्वर्ट हो जाते हैं। हमें तो देखने में नहीं पता लगता, लेकिन वो अंदर जाके शरीर में जाके कहीं ना कहीं ग्लूकोज़ को बढ़ाते हैं, और ग्लूकोज़ की मात्रा अगर बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है किसी के, इंसुलिन उसका काम नहीं कर रहा होता है, तो फिर उसको शुगर की बीमारी हो जाती है, डायबिटीज़ हो जाती है, ठीक है। और ये कार्बन हाइड्रोजन ऑक्सीजन से मिलकर बनते हैं। सभी कार्बोहाइड्रेट में हाइड्रोजन के परमाणु और ऑक्सीजन के परमाणु का रेशियो ये होता है। अब यहाँ पे हमें बस इतना समझना था, केवल दो लाइन समझनी थी कि कार्बोहाइड्रेट जो है हमारे आहार का मुख्य अंग है और ये चीनी होती है, ठीक है। इसके बाद देखते हैं कार्बोहाइड्रेट के प्रकार। एक है शर्करा, जिसको हम साधारण कार्बोहाइड्रेट कहते हैं, जो कि जिसमें ग्लूकोज, फ्रुक्टोज, सुक्रोज, माल्टोज ये सब आ जाते हैं, जो कि पानी में घुलनशील होते हैं। अब हम कोई भी चीज़ खाते हैं, चाहे आप मिठाई खाओ, चाहे आप चावल खाओ, चाहे आप रोटी खाओ, ये सभी जाके कहीं ना कहीं ग्लूकोज में कन्वर्ट होते हैं, ठीक है, ग्लूकोज बनाते हैं। और ग्लूकोज एक लेवल तक ठीक रहता है, मतलब इससे एनर्जी मिल जाती है हमको। लेकिन जब हम इसको नहीं पचा पा रहे हैं तो फिर ये कहीं ना कहीं शुगर में कन्वर्ट हो जाता है और, और ग्लूकोज एक शुगर का ही रूप है जिसको हम जानते हैं, ठीक है। ब्लड में जब टेस्ट कराया जाता है शुगर के लिए तो ब्लड में ग्लूकोज की मात्रा देखी जाती है। फ्रुक्टोज वगैरह जो होता है वो भी एक तरह का शुगर ही है, ठीक है, इसमें भी मीठा होता है, लेकिन ये हमें फल से मिलता है और जो फल से मिलने वाला शुगर होता है वो उतना खतरनाक नहीं होता जितना कि ग्लूकोज होता है। फल आप खा सकते हैं, इसमें कोई इतनी ज़्यादा दिक्कत नहीं होती है, ठीक है। फिर सुक्रोज, माल्टोज, ये सब क्या है, कहीं ना कहीं एक शुगर के ही टाइप्स मान लो आप इन्हें। और ये कहाँ से मिलते हैं, इसका स्रोत क्या होता है, जैसे कि फल में आपको ये मिल जाएगा, फ्रुक्टोज वगैरह मिल जाता है, गन्ना में, चुकंदर में, आम, अनाज में, अनाज में खासकर आपको ग्लूकोज मिल जाएगा, ठीक है। अनाज में आप जैसे गेहूं की रोटी हो गई या चावल हो गया या अन्य चीज़ें हो गई, इन सब में आपको ग्लूकोज मिल जाता है। बाकी में आपको फ्रुक्टोज वगैरह, सुक्रोज वगैरह देखने को मिलेगा। तो ये तो था सिंपल कार्बोहाइड्रेट। फिर है जटिल कार्बोहाइड्रेट, ये पानी में घुलनशील नहीं होता है, इसमें स्टार्च होता है, ठीक है, और सेलुलोज वगैरह होता है। मेनली ये कहाँ पे होता है, आलू, शकरकंद, चुकंदर, मक्का, गेहूँ। अब यहाँ पे एक चीज़ देखिए, आलू जो है, आलू में भी शुगर होता है, ठीक है। आलू, अब आप सोचोगे कि आपको ये लगता होगा बहुत सारे बच्चों को कि जो चीज़ खाने में मीठी है केवल उसी में शुगर है, ठीक है, तो रोटी में शुगर नहीं है, चावल में शुगर नहीं है, आलू में शुगर नहीं है, आपको ऐसा लगता होगा। लेकिन ये जब हम खा लेते हैं ना तो कहीं ना कहीं हमारे ब्लड में जो शुगर का लेवल होता है, ग्लूकोज का लेवल होता है, उसको बढ़ाते हैं ये। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट है कि कार्बोहाइड्रेट के मुख्य कार्य क्या हैं। तो कार्बोहाइड्रेट जो होता है, इसका मुख्य कार्य जो होता है वो विभिन्न शारीरिक कार्यों के लिए ऊर्जा प्रदान करना होता है, ठीक है। कार्बोहाइड्रेट के जरिए हमें क्या मिलता है, ऊर्जा मिल जाती है। एक ग्राम अगर हम कार्बोहाइड्रेट ले रहे हैं तो उसमें हमें चार किलो कैलोरी ऊर्जा मिल जाती है। और हमारा जो भोजन होता है ना, हमारी जो कुल कैलोरी होती है उसका साठ से सत्तर परसेंट जो है हम कार्बोहाइड्रेट प्रदान करता है। तो मैंने आपको स्टार्टिंग में क्या बताया था कि हमारी थाली में जो खाना होता है उसमें सत्तर से पचहत्तर परसेंट कार्बोहाइड्रेट होता है, जिसको कम करना चाहिए, ठीक है। इसीलिए जो जो मरीज होते हैं डायबिटीज़ वगैरह के, उनको क्या कहा जाता है कि आप रोटी, चावल, इन सब चीज़ों की जगह सलाद ज़्यादा खाइए, फ्रूट ज़्यादा खाइए, ठीक है, अन्य चीज़ों को की तरफ ले जाया जाता है। सेकेंड नंबर पे प्रोटीन। प्रोटीन को अन्य कार्यों के लिए मुक्त करना, शरीर में ऊर्जा की आवश्यकता को पूरा करने के लिए प्रोटीन की भी हमको कहीं ना कहीं उपयोग किया जाता है, प्रोटीन का इस्तेमाल होता है। ऊर्जा प्रदान करना प्रोटीन का मुख्य कार्य नहीं है। ये क्या होता है कि कार्बोहाइड्रेट की उचित मात्रा में नहीं लेता, अगर मान लो कोई कार्बोहाइड्रेट उचित मात्रा में नहीं ले रहा तो प्रोटीन जो है अपने मुख्य कार्य को छोड़ छोड़ देगा और हमारे शरीर को एनर्जी देने लगेगा। फिर क्या होता है, वसा का क्या उपयोग है। कार्बोहाइड्रेट वसा के चयापचय में भी कहीं ना कहीं सहायता करता है। शरीर में वसा के सही उपयोग के लिए भोजन में कार्बोहाइड्रेट की कुछ मात्रा का होना भी जरूरी है। वसा जो होता है, फैट जो होता है, हमारे शरीर के लिए ज़रूरी होता है, ठीक है। फैट, लेकिन फैट में भी यह है कि बहुत ज़्यादा फैट नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो फैट बहुत ज़्यादा है तो वो नुकसानदायक है, लेकिन अगर वो एक सही मात्रा में है, क्योंकि हमारे शरीर में सबकी ज़रूरत है। कार्बोहाइड्रेट में कम करने की बात कर रहा हूँ, इसका मतलब ये नहीं कि कार्बोहाइड्रेट की हमें ज़रूरत नहीं है, इसकी भी ज़रूरत है, फैट की भी ज़रूरत है, प्रोटीन की भी ज़रूरत है, बस उसको एक सही मात्रा में हमको लेना है।
अब बात करते हैं प्रोटीन की। तो प्रोटीन का काम क्या होता है? ये एक वृहद पोषक तत्व है और प्रोटीन जो है carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen, sulphur नामक तत्व से बनता है। इसमें क्या होता है मेनली, देखिए जो हम प्रोटीन लेते हैं ना, शरीर में पहुंचता है जब ये अमीनो एसिड में बदल जाता है। तेईस तरह के अमीनो एसिड होते हैं जिसमें से नौ अमीनो एसिड जो होते हैं हमारे खाने में अवश्य उपलब्ध होने चाहिए। और क्योंकि हमारा रक्त, मांसपेशी, नाखून, त्वचा, बाल, आंतरिक अंग, इन सब के लिए प्रोटीन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। हमारे शरीर में जो ऊतक होते हैं जब वो टूटते हैं तो उसकी मरम्मत करने के लिए भी प्रोटीन की ज़रूरत होती है। तो प्रोटीन बहुत महत्वपूर्ण है। अब प्रोटीन हमें मिलता कहाँ से है? तो देखिए दूध या दूध से बनी हुई जो चीज़ें होती हैं, पनीर हो गया, घी हो गया, पनीर, छाछ वगैरह, इन सब में कहीं ना कहीं हमें प्रोटीन मिल जाएगा, ठीक है। साबुत दाल वगैरह जो होती हैं, दालों में हमें प्रोटीन मिल जाता है। मांस और अन्य जो मांसाहारी आहार होता है उसमें मिल जाता है। जो ड्राई फ्रूट वगैरह होते हैं या जो ऑयल वाली जो बीज होते हैं उसमें हमें मिल जाता है। प्रोटीन के मुख्य कार्य क्या होते हैं? शरीर के निर्माण और वृद्धि में ये बहुत महत्वपूर्ण है और ये सुरक्षात्मक पदार्थ के रूप में भी काम करता है और प्रोटीन वाहक के रूप में भी ये हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बात करेंगे फैट की, यानी कि वसा की। तो वसा जो है एक वृहद पोषक तत्व है। वसा में कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन नामक तत्व जो होते हैं वो छिहत्तर, बारह, बारह इस तरीके से परसेंटेज में होते हैं। वो वसा जो है वो शरीर की अनेक क्रियाओं के लिए अत्यंत आवश्यक होती है। वसा हमें गर्म रखती है और हमारे जो कोमल अंग है उसको सुरक्षा प्रदान करती है। वसा हार्मोन के उत्पादन में सहायता भी करती है। अब वसा जो है, फैट जो है, ये इसलिए भी सहायक है कि हमारे जो शरीर के अंदरूनी रूप से जो हम अपने जॉइंट्स को हिलाते हैं, ठीक है, इन सब में भी कहीं ना कहीं वसा का बहुत महत्वपूर्ण रोल होता है। अब फैट भी अगर एक लेवल तक है तो वो ठीक रहता है, लेकिन अगर बहुत ज़्यादा फैट ले रहे हैं, बाकी चीज़ों को इग्नोर कर रहे हैं, तो फैट वो फिर नुकसान भी करता है, ठीक है। तो वसा के जो स्रोत हैं वो क्या होते हैं, जैसे वनस्पति तेल हो गया, मेवे हो गए, ड्राई फ्रूट वगैरह हो जाता है, फलों वगैरह में भी, इनमें भी मिल जाता है, ठीक है। मांस, मछली, अंडे, दूध, दूध से बनी हुई चीज़ों में भी आपको फैट मिल जाता है। फिर इसके बाद होते हैं कुछ माइक्रो यानी कि कुछ सूक्ष्म पोषक तत्व। इसमें आते हैं विटामिन्स और खनिज लवण। देखिए इनकी हमारे शरीर में ज़रूरत होती है, लेकिन इनकी ज़रूरत उतनी नहीं, नहीं होती जितनी मैक्रो वाले की होती है, ठीक है। यानी कि विटामिन्स और खनिज लवण कम मात्रा में हमें ज़रूरत होती है, जो कि अगर हम उसे ले रहे हैं तो उससे काम चल जाता है हमारा। जल में घुलनशील विटामिन जैसे बी आ जाता है, सी आ जाता है, और वसा में घुलनशील विटामिन जैसे विटामिन ए आ जाएगा, डी आ जाएगा, ई आ जाएगा, विटामिन के हो जाता है, ये सभी हो जाते हैं, ठीक है। खनिज लवण की बात करें तो खनिज लवण जो है हमारे शरीर के लिए कहीं ना कहीं आवश्यक होते हैं और इस जीवन भर के लिए हमें इसकी आवश्यकता जो होती है वो काफ़ी कम मात्रा में होती है, बहुत ज़्यादा हमको ये नहीं चाहिए होते हैं।
इसमें कौन कौन सी चीज़ें आ जाती है, जैसे calcium, potassium, sodium, magnesium, phosphorus, सूक्ष्म खनिज ये होते हैं। आयोडीन, लोहा, तांबा, क्रोमियम, ये सभी क्या है, खनिज लवण होते हैं जो कि हमारे शरीर को इसकी ज़रूरत होती है। गैर पोषक तत्व में हमारा फाइबर आ जाता है। फाइबर क्या है, इसका कोई खास पोषण तो नहीं होता, लेकिन फाइबर खाने से एक फ़ायदा होता है। कहते हैं ना खाने में फाइबर की मात्रा ज़्यादा होनी चाहिए। फाइबर खाने से फ़ायदा ये होता है कि आपको फालतू की कैलोरी नहीं मिलेगी इससे। दूसरी चीज़ क्या होगा, फाइबर से आपका पेट भरा हुआ फील होगा। अगर आप फाइबर अधिक ले रहे हैं तो पेट भरा हुआ लगेगा, तो आप ओवर ईटिंग से बचोगे। और फाइबर खाने से हमारा जो पेट है, मतलब जो हमारे पेट में जो हमारी आंतें हैं, उसके कार्य में सुधार आएगा। और सबसे बड़ी चीज़ क्या है कि जो भी हम खाना खाते हैं वो आसानी से पच जाएगा। तो ये बहुत महत्वपूर्ण बात है फाइबर की, इसलिए फाइबर युक्त भोजन की बहुत बात की जाती है। अब टॉपिक है भार नियंत्रण के लिए भोजन। अब देखिए हमारा जो वजन है, वजन जो है उसको नियंत्रण में रखना चाहिए, ठीक है। बहुत ज़्यादा वजन नहीं होना चाहिए, बहुत कम वजन भी नहीं होना चाहिए। तो उसको नियंत्रण के लिए क्या हो सकता है, देखिए यदि किसी व्यक्ति का जो वजन है वो सामान्य से अधिक है तो कई प्रकार के उसमें रोग हो जाएंगे। वो मोटापा से ग्रसित हो सकता है, उसको मधुमेह यानी कि डायबिटीज़ हो सकती है, उसको हाई ब्लड प्रेशर की बीमारी हो सकती है, ठीक है। ऐसे में शरीर का जो वजन है वो हमारा नॉर्मल होना चाहिए। स्वस्थ या उचित भार, इसको समझते हैं। यदि किसी व्यक्ति का जो बीएमआई है, बॉडी मास इंडेक्स, ये 1925 के बीच में आता है तो ये जो वजन होगा ना वो स्वस्थ होगा। अगर मान लीजिए किसी का 19 से कम में आ रहा है तो वो अंडरवेट हो जाएगा, अगर किसी का 25 से ज़्यादा हो रहा है तो वो ओवरवेट हो जाएगा। तो हमारा जो बॉडी मास इंडेक्स है वो 19 से 25 के बीच में होना चाहिए। इसको कैसे नापा जाता है भाई, हमारी हाइट और हमारे वजन से इसको नापा जाता है, ठीक है। वजन रखा जाता है, फिर उसको नीचे उसको जो हमारी हाइट होती है मीटर में उससे उसको डिवाइड कर दिया जाता है, फिर हमारा बीएमआई निकल जाता है। और आप गूगल पे जाके बीएमआई कैलकुलेटर में जाइए, वहाँ पे आप अपने जो आपकी हाइट है वो आप डाल सकते हैं, आपका जो वेट है उसको डाल सकते हैं और आपका बीएमआई निकल जाएगा। और देख लीजिए आपका बीएमआई जो है वो कितना आ रहा है, नॉर्मल रेंज पे है या नहीं है। के बाद क्या है कि भार नियंत्रण यानी वजन को कंट्रोल करने के लिए क्या उपाय हो सकते हैं। देखिए रेगुलर हमें एक्सरसाइज करनी चाहिए, हमें कम कैलोरी लेनी चाहिए। अब कम कैलोरी का मतलब यहाँ पे क्या है समझिए। मान ली देखिए क्या होता है कि कोई व्यक्ति ऐसा है, मान लो एक व्यक्ति है ए और एक व्यक्ति है बी। ए व्यक्ति जो है वो बहुत हार्ड वर्क करता है यानी शारीरिक श्रम करता है, ठीक है, जिसमें उसको एक दिन में 2200-2400 कैलोरी की ज़रूरत होती है। एक बी व्यक्ति है जो बिल्कुल नॉर्मल लाइफस्टाइल है उसकी, उसका काम भी कोई ऐसा नहीं है जिसमें उसको बहुत भारी काम करना पड़ता हो, तो उसका काम जो है वो 1600 से 1700 कैलोरी में काम चल जाएगा। तो ऐसे में हमें हमारे कार्य के अकॉर्डिंग, हमारे शरीर के अनुसार हमको कैलोरी लेनी होती है, ठीक है। हमें ज़्यादा कैलोरी या कम कैलोरी नहीं लेनी चाहिए, हमें उतनी ही कैलोरी लेनी चाहिए जितने की हमें रिक्वायरमेंट है, उसको हमें बर्न कर सकते हो जिसको, ठीक है। फिर क्या है, जंक फूड से बचना। हमें जो फालतू की हम चीज़ें खाते हैं, जंक फूड हो गया, चाउमीन, मोमोज़ वगैरह, ये सब, हमें इन सब चीज़ों से बचना चाहिए क्योंकि मैदे वगैरह से बनने वाली चीज़ें हैं, तली भुनी चीज़ों में आते हैं, ये कहीं ना कहीं लॉन्ग टर्म में हमें नुकसान करते हैं। इससे वज़न भी बढ़ता है और शरीर में कई प्रकार के रोग भी पनप सकते हैं।
बार बार ना खाना, ओवर ईटिंग से बचना है, ठीक है। खाने का एक पर्टिकुलर टाइम होना चाहिए, उस टाइम पे ही खाना है हमको, दिन में दो बार तीन बार जितनी बार भी खा रहे हैं, पर्टिकुलर एक टाइम में हो, उनके बीच में एक गैप हो, और बैलेंस डाइट लेनी है, इन सब चीज़ों का ध्यान रखना है। बार बार नहीं खाना। कई लोग क्या करते हैं, थोड़ी थोड़ी देर में कुछ ना कुछ खाते रहते हैं, गलत है बिल्कुल, ठीक है। अधिक कार्ब्स वाला भोजन नहीं लेना, यानी कि ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट नहीं लेना। नॉर्मली जो इंडियन होते हैं उनकी थाली में सबसे ज़्यादा जो होता है वो कार्ब होता है, और कार्ब होने की वजह से ही इंडिया में सबसे ज़्यादा डायबिटीज़ के मरीज़ हैं। उनको लगता है रोटी, चावल, सब्जी, आलू ये जो खा रहे हैं इसमें शुगर नहीं होता, यही चीज़ हमारे शुगर को इंक्रीज़ करती है, तो इन सब चीज़ों को कम करना चाहिए, ठीक है। मादक पदार्थ जो नशीली चीज़ें होती है, जैसे शराब हो गई या फिर अन्य कोई नशीली चीज़ है, उससे हमें बचना चाहिए। सक्रिय दिनचर्या, हमारी जो, जो दिनचर्या है, डेली लाइफ है, वो एक्टिव होनी चाहिए, ठीक है। सिडेंट्री लाइफस्टाइल नहीं होना चाहिए कि हम पड़े हुए हैं, कोई शारीरिक श्रम नहीं कर रहे। अब देखो नुकसान क्या होता है, जैसे मान लो कोई व्यक्ति बहुत ज़्यादा खा रहा है, बहुत ज़्यादा कैलोरी ले रहा है, लेकिन उसका काम नहीं है उतना मेहनत वाला, तो उसकी कैलोरी जो है वो बर्न नहीं हो पाएगी, तो कहीं ना कहीं वो फैट के रूप में कन्वर्ट हो जाएगी, और वो फैट जो है कहीं ना कहीं कई तरह की जो बीमारी है, डिजीज़, उसके रूप में कन्वर्ट हो जाएगा। इसीलिए कहते हैं कि एक्सरसाइज करो, योगा करो, तो एक्सरसाइज से क्या है, वो फैट जो है बर्न हो जाएगा, जो एक्स्ट्रा फैट है वो बर्न हो जाएगा और हमारी कैलोरी यूज़ में आ जाएंगी। एक अच्छा टॉपिक है अल्पाहार, जिसको हम कहते हैं डाइटिंग। आपने सुना होगा कि आज के समय में ज़्यादातर लोग जो हैं वो फिट दिखना चाहते हैं, हेल्दी दिखना चाहते हैं, अच्छी पर्सनैलिटी बनाना चाहते हैं। इस चक्कर में वो डाइटिंग शुरू कर देते हैं। देखिए क्या है, हमारा जो वज़न है ना तो वो बहुत ही कम होना चाहिए, ना ही वो ज़्यादा होना चाहिए, ठीक है, बीच में होना चाहिए, यानी कि मीडियम हो, ना तो आप अंडर वेट हो ना ही आप ओवर वेट हो। अगर आप इस कैटेगरी में हो तो आप क्या हो, हेल्दी हो, फिट हो। लेकिन क्या होता है कि लोग इस कैटेगरी में नहीं होते, वो ज़्यादातर मोटे हो जाते हैं या फिर बहुत पतले होते हैं, तो पतले वाले मोटा होना चाहते हैं, मोटे वाले पतला होना चाहते हैं, तो ये चीज़ें हैं। तो इसीलिए वो डाइटिंग शुरू कर देते हैं। अब डाइटिंग क्या होता है, मेनली ये डाइटिंग का जो मेन उद्देश्य होता है वो वज़न को कम करना होता है। ज़्यादातर जो बहुत मोटे लोग होते हैं वही डाइटिंग को फॉलो करते हैं, ठीक है। और कई बार शुरू शुरू में क्या होता है, जोश जोश में दो तीन महीने रूटीन फॉलो हो जाता है, बहुत बढ़िया चल रहा होता है, वज़न जो है वो कम होने लग जाता है, उत्साहवर्धक रिजल्ट देखने को मिलते हैं। लेकिन कुछ महीना, दो महीना, तीन महीना करने के बाद बंद कर देते हैं, तो तीन महीने में एक या दो किलो वज़न घटा लिया होता है या दो या चार किलो वज़न घटा लिया होता है, बाद में फिर पहले जैसी ज़िंदगी शुरू हो जाती है और पहले से भी ज़्यादा वेट हो जाता है। यानी पहले सत्तर किलो का आदमी पिचहत्तर पैंसठ किलो में आ जाएगा, बाद में वो पता लगे पिचहत्तर किलो में पहुंच गया। तो ऐसे में क्या है, फ़ायदे की जगह वो नुकसान कर बैठते हैं। तो डाइटिंग का महत्व आपको समझना है, ठीक है। अब बात करते हैं डाइटिंग के क्या खतरे हो सकते हैं। डाइटिंग के खतरे ये हो जाते हैं कि डाइटिंग के चक्कर में बहुत सारे लोगों को पता नहीं होता उनको क्या खाना है, कैसे खाना है, किस टाइम खाना है। वो पोषण की कमी, वो खाना खाना बंद कर देते हैं, तो उनको जो nutrition मिलने चाहिए वो उनको नहीं मिल पाते, पोषण की कमी हो जाती है, जिसके कारण उन्हें कई तरह की शारीरिक दिक्कतें हो जाती है, बीमारियां होने लग जाती हैं। एक वक्त का, यहाँ पे टाइपिंग की मिस्टेक है, खाना आएगा, ठीक है। एक वक्त का खाना छोड़ना, कई बार क्या कहते हैं, एक वक्त का खाना छोड़ देते हैं।
इसकी वजह से क्या होता है, उनके शरीर में कई तरह की कमियां आ जाती हैं, क्योंकि क्या होता है कि हमारा शरीर जो है, जो हम खाते हैं उसके अकॉर्डिंग ढल गया होता है। अगर आप खुद से देखो, आप एक टाइम का खाना खाना छोड़ दो, दो या तो दो या तीन दिन में आपको कई तरह की दिक्कतें सामने आने लगेंगी। हालांकि लॉन्ग टर्म में वो ठीक हो जाती हैं, लेकिन क्योंकि हमारे शरीर को आदत हो गई है इसलिए एक वक्त का खाना छोड़ देते हैं, जिसकी वजह से उन्हें कुछ कुछ समय तक कुछ दिक्कतें हो जाती हैं। कैलोरी कम करना, लोग क्या करते हैं फिर डाइटिंग पे आ जाते हैं तो अपनी कम कैलोरी लेते हैं, ठीक है। पहले अगर वो 2000 कैलोरी ले रहे होंगे दिन में, तो अब वो कोशिश करते हैं कि डेढ़ हज़ार, पंद्रह सौ, बारह सौ कैलोरी लेना शुरू कर देते हैं। और इसी वजह से कई बार सूखा रोग हो जाता है उनको, कई बार कमजोरी आ जाती है, चक्कर आने लग जाते हैं, कई तरह की बीमारी और हो जाती है, खनिज लवण जो होते हैं उसकी भी कमी हो जाती है। तो डाइटिंग के कई तरह के खतरे भी होते हैं, ठीक है। अगर डाइटिंग करनी है तो क्या है, हमें अपने फूड को बदलना है, ठीक है, और फूड के तरीके को बदलना है और एक डाइटिशियन से सलाह लेके करना है। डाइटिशियन बताएगा भाई कि तुम्हारी प्रोटीन डेली रिक्वायरमेंट क्या है, तुम्हारी वजन के और हाइट के और एज के अकॉर्डिंग वो इतना प्रोटीन होना चाहिए, वो बताएगा कितना फैट होना चाहिए, ठीक है, कितना कार्ब्स होना चाहिए, तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो बताएगा। तो ये इंपॉर्टेंट है, इसके अकॉर्डिंग ही हमें सब कुछ करना है। फिर है भोजन असहनशीलता, असहिष्णु भी कहते हैं इसको, खाद्य असहिष्णु भी कहते हैं, ठीक है। तो देखिए हमारे भोजन में क्या होता है, कुछ ऐसे तत्व होते हैं जो हमारा शरीर उसको पचा नहीं पाता है, तो इसको हम बोलते हैं भोजन असहनशीलता। नॉर्मली क्या होता है, हमारे शरीर में कई तरह के एंजाइम होते हैं, ये हमारे भोजन में में जो मिलने वाले तत्व होते हैं उसको तोड़ते हैं, उसका अवशोषण करने का काम करते हैं, लेकिन कई बार ये एंजाइम कम हो जाते हैं या बढ़ जाते हैं, इसकी वजह से दिक्कत आने लग जाती है। एंजाइम की जो कमी है वो उसके कई कारण हो सकते हैं, हो सकता है वो जन्मजात हो, जन्म से ही हो, बाई बर्थ हो, या हो सकता है कि कई बार कोई मेडिसिन वगैरह लेते हैं उसके साइड इफेक्ट हो जाते हैं, उसकी वजह से भी कहीं ना कहीं ऐसा हो सकता है। तो ये इसके कारण हो सकते हैं, ठीक है। फिर है खेल कूद में आहार, जो स्पोर्ट्स होते हैं, जो गेम्स होते हैं, उस उन खिलाड़ियों के लिए आहार जो है वो बहुत महत्वपूर्ण है कि सही आहार उनको मिलना चाहिए। खेल पोषण का संबंध खिलाड़ियों के द्वारा लिए जाने वाला जो भी वो तरल ले रहे हैं लिक्विड में, चाहे वो जूस ले रहे हैं या दूध ले रहे हैं, जो भी ले रहे हैं लिक्विड, या भोजन में चाहे वो फ्रूट्स खा रहे हैं, चाहे रोटी खा रहे हैं, जो भी खा रहे हैं, ठीक है, वो सभी क्या हो जाता है उनके लिए आहार हो जाता है। और खेल प्रशिक्षण के कार्यक्रम का ये महत्वपूर्ण अंग होता है। इसका अधिक प्रयोग शक्ति और सहन क्षमता वाले खेलों में किया जाता है। देखिए जैसे कि जो वेट लिफ्टिंग हो गया, कुश्ती हो गया, साइकिल दौड़ हो गया, या आपका जॉगिंग, रनिंग, जो हमारी स्विमिंग होता है, इस तरह की चीज़ों में ये बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है, क्योंकि ऐसे लोगों को जो इन चीज़ों में है, जो ऐसे खेलों को खेलते हैं, इनको ज़्यादा कैलोरी की, ज़्यादा एनर्जी की ज़रूरत होती है, ज़्यादा प्रोटीन, ज़्यादा फैट की ज़रूरत होती है, ठीक है। तो इनके अकॉर्डिंग इनको ये मिलना चाहिए आहार।
खेलों के क्षेत्र में पोषण का बहुत बड़ा महत्व है। किसी भी खिलाड़ी को पर्याप्त और संतुलित आहार केवल उसके तंदुरुस्त रखने में ही नहीं, यानी कि केवल उसको संतुलित आहार मिल रहा है तो वो केवल हेल्दी नहीं रहेगा, बल्कि खेल के दौरान उसको थकान भी नहीं होगी, ठीक है, और अपनी एनर्जी का वो सही तरीके से इस्तेमाल कर पाएगा और अपने खेल में प्रदर्शन को सुधार पाएंगे। मान लो खिलाड़ी है, बहुत मेहनत वाला खेल खेल रहा है, लेकिन उसको उतना आहार ही नहीं मिल रहा जितने उसकी शरीर को ज़रूरत है, तो ऐसे में उसे दिक्कत हो जाएगी, उसका प्रदर्शन अच्छा नहीं रहेगा, उसे कई तरह की समस्या हो सकती है, चोट लग सकती है, बीमार हो सकता है, कई तरह की चीज़ें हो सकती हैं। तो ऐसे में आहार का बहुत बड़ा रोल हो जाता है खेल कूद में। खेल कूद में आहार का क्या महत्व है, देखिए, इस अगर अच्छा आहार मिलेगा तो खेल प्रदर्शन में सुधार आएगा, शरीर जो है वो फिट रहेगा, मजबूत बनेगा, ठीक है। रिकवरी, मान लो हमारे शरीर में कुछ ऊतक वगैरह टूटते फूटते रहते हैं, शरीर में कई तरह की चोट लगती है, दिक्कतें होती है, तो ऐसे में रिकवरी में भी अच्छा आहार जो है सहायक होता है। शरीर अनुकूलन में भी कहीं ना कहीं फ़ायदा करेगा, शरीर में हमारे डिहाइड्रेशन यानी कि पानी की कमी नहीं होने देगा, उससे बचाएगा हमारे शरीर को। तो यहाँ पे अपना चैप्टर जो है ख़त्म हो जाता है, सारी चीज़ें आपको डिटेल में बता दी हैं और जो बताया इसी में से क्वेश्चन आते हैं आपके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।